कि के विरोध को बरदास्ट ना करें और उसकी हत्या पर उतराएं और आपके उस बूरे समय में कोई आपके साथ खड़ाओ मुझे कहने में कोई प्रहज नहीं है कि जब 21 तारीक का हम लोग दिल्ली में प्रोटेस्ट कर रहे थे मेरी एक बार की बात पर दीदी ने अपनी पार्टी के चार-चार मेंबरों पार्लेमेंट को वाँ भेजा और अन्याय के खिलाब उस आवाज को बुलंद किया जिसको आज हम देख रहे हैं कि देश भर में किस तरह से लड़ने वालों के साथ अन्याय किया जा रहा है किस तरह से CBI, ED, Income Tax, NIA, जूटे मुकदमे, जेल, जो लोग देश के लिए लड़न को ड्राय जा रहा है फिर उन्होंने मुझे इन्वाइट किया था कि एक दिन घर आना पड़ेगा खाना खाने के लिए तो फैदराबाद का खाना भी बड़ा मसूर है लेकिन उससे अच्छा ये है जो हमारे पीछे हम लोग देख रहे हैं इसकी टोटल उचाई है 175 फीट टोटल नीचे सले के उपर तक अच्छी बात यह है तिलांगना में कि सिरब यहां भावसा अंबेड़कर कि स्टैचू नहीं लगाए गई उनके विचारों पे भी कि यह वंचित वर्गों को अफलिप्ट करने के लिए बहुत बड़ा काम हो सेडूल ट्राइब उनको उपर खड़ा करने के लिए उनको में इस्ट्री में लाने के लिए किस तरह का प्रयास करें मुझे बड़ा अच्छा लगा कि इनकी करनी कथनी और करनी में ज्यादा फार्क नहीं इनकी कथनी जो है उसी तरह से यह लोग काम भी कर रहे हैं और मैं आप लोगों ने इतना बड़ा जो है बावा साम बेटकर का स्टैचू लगा के ये साबित किया और फिर इसके बाद बराबर में ही हमारी जो सेकेट्रेट है उसका नाम ही डोक्टर बावा साम बेटकर के ना